दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक वो जो मोका आने पर साथ चोड़ देते हैं, और दूसरे वो जो साथ देने के लिए मोका डूनते हैं. कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुमने किसे चाहा और कितना चाहा, हमें तो यह पता है कि हमने तुम्हें चाहा और बेपनाह चाहा, माना कि काफी दूर हो, लेकिन दिल के सब से पास हो तुम, सुबह की पहली और रात की आखर याद हो तुम, सोचो कितनी खूबसूरत हो जाए तो फिर पूरी दुनिया की संपत्ति से भी, हम उसे खरीद नहीं सकते, तकलीप तो मुझे भी होती है, मगर ये बात होसला देती है, कि तुम रह सकते हो, मेरे बगेर, तो मैं क्यों नहीं, जो जितना एड़जेस्ट करता है, उसे उतना ही ज़्यदा एडजेस्ट करने के के लिए मजबूर किया जाता है, देर से बनो, लेकिन जिन्दगी में कुछ बनो जरूर, क्योंकि समय के साथ जमाना, खेरियत नहीं, हैसियत पूछता है, जबसे लोग मुबाइल के इतने करीब हो गए हैं, एक दूसरे को समय देने में उतने ही गरीब हो गए हैं, बेवज जिन्दर देखने से अच्छा है, हकिकत की एक बूंद को पा लेना, जमाने में याद वही किये जाते हैं, जो जमाने को नहीं, खुद को बदलते हैं, बस में कहां है, जिन्दगी में किसी के कुछ, समय स्वयम तै करता है, समश्याओं के हल, हम हर बात को दिल से नहीं लगा नियत अच्छी रखो, काम अपने आप ठीक होने लगेंगे, मरने के बाद की गई कदर, और दिल दुखाने के बाद मांगी गई माफी, दोनों का कोई महत तो नहीं होता, उम्र जाया कर दी लोगों में, और उनके वजूद में नुक्स निकालते निकालते, इतना खुद को इंसान की कदर करो, जो आपके पास है, मजबूरियां देर रात तक जगाती है, और जिम्मेदारी सुबह जल्दी उठा देती है, इंसान दो लोगों से हमेसा हार जाता है, एक अपने परिवार से, और दूसरा अपनी पसंद के इंसान से, वक्त के फेशले कभी गलत नहीं ह सत्यकेवल उन लोगों के लिए कड़वा होता है, जो लोग जूट में रहने के आदी हो चुके हैं, खुश दिखने से ज़्यादा जरूरी खुश होना होता है, क्योंकि खुश दिखने का दिखावा करना भी एक तरह से खुद को बेवकूफ बनाना ही होता है, जिनका वक् सब्दों को भी सुन्दर रखिये, लोग आपकी सक्ल को चाहे भूल जाएं, लेकिन आपके सब्दों को नहीं भूलते। इंसान ही इंसान की दवा है, कोई दुख देता है, तो कोई सुकून बन जाता है। प्रेक प्रीम पाउडर से नहीं, बल्कि अपनी कावीलियत से चमकते हैं। समाज का नुकसान बुरे लोगों से नहीं, बल्कि अच्छे लोगों के चुप रहने से होता है। जिन्दगी में हमेशा उन्से दूर रहना, जो आपने वो कमी बताएं, जो आपने है ही नहीं। मकान रोड पर हो उसकी कीमत होती है खेत रोड पर हो उसकी भी कीमत होती है लेगिन आदमी जब रोड पर हो उसकी कोई कीमत नहीं होती टेंसन, डिप्रेशन और बेचेन इंसान तभी है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़्यादा सोचता है इच्छाएं, उम्मिदें और नाखुन इन्हें समाई समाई पर कारते रहें इन्यथा ये दुख का कारण बनते हैं हाथ की इंगुलियां हमें सिखाती है कि दुनिया में एक जैसा कोई नहीं इसलिए जो मिले उसी में खुस रहें यदि सांती चाहते हो, तो कभी दूसरों को बदलने की ये पेक्सा मत रखो स्वयम बदलो, जैसे कंकर से बचने के लिए स्वयम जुत्ते पहनना उच्छित है ना कि पूरी दर्ती पर कारपेट बिच्छाने की हाँ मैं बदल गया हूँ, पर सिर्फ उन लोगों के लिए जो अब खुद पहले जैसे नहीं रहे दिखावे की दुनिया है जनाब, यहां हर खुब सुरत चीजें, अच्छी हो, ये ज़रूरी नहीं चूट है, छल है, कपट है, जंग है, तकरार है सोचता रहता हूँ अकसर, क्या यही संसार है, मरने के बाद क्या होता है, जो जिन्दा है, वो बता रहते अपना गम सोच समझ कर बांटना चाहिए, दुनिया में हमदर्द कम, सिरदर्द ज़्यादा मिलते है किसी की तलास में न निकलो, लोग खो नहीं जाते, बदल जाते हैं इंसान बहुत खुदगर्ज है, पसंद करे तो बुराई नहीं देखता, नफरत करे तो अच्छाई नहीं देखता जूट, धोखा और बहाने, आपको कुछ पल की खुशी देंगे, लेकिन इनकी कीमत आपको भविशे में चुकानी पड़ेगी किसी को धोखा देना एक कर्ज है, जो आपको किसी और के हातूं एक दिन जरूर मिलेगा रंग छोड़ते कपड़े और रंग बदलते लोग, किसी भी ब्रांड के हो, दिल से उतर ही जाते हैं खुदा ने बड़े अजीब से दिल के रिष्टे बनाए हैं, सबसे ज़दा वही रोया, जिसने इमानदारी से निबाया है किसी को अपनी जान से ज़दा चाहने का इनाम, दर्द और आंसू के इलावा, कुछ नहीं मिलता मुसिबत में अगर मदद मांगो, तो सोच कर मांगना, क्योंकि मुसिबत थोड़ी देर ही होती है, और एहसान, जिन्दगी बरका मतलब और स्वार्थ के रिष्टे कोईले की तरह होते हैं, जब गर्म होते हैं, तो चूने वाले को जला देते हैं, और ठंडे होते हैं, तब हाथ काले कर देते हैं